नमस्कार सभी को, मेरा नाम अनुज है। I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई ढंग से कर रहे होंगे। सो ये हमारा सेशन है एंटोनियम का, ठीक है। और इसमें हम कितने एंटोनियम डिस्कस करते हैं? थर्टी, तीस एंटोनियम यहाँ पर डिस्कस करेंगे और पूरा थॉरली डिस्कस करेंगे, एक एक चीज़ को ढंग से डिस्कस करेंगे। अच्छा, एक एक चीज़, एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा इन्फॉर्म करने वाला था कि अभी क्या है, हमारा एंटोनियम सिनोनियम वाला सेशन थोड़ा सा पीछे चल रहा है। पीछे इन द सेंस इसमें हमारे क्या है, इंपॉर्टेंट वर्ड जो है वो भी रेस्ट बचे हुए हैं। तो मैंने क्या डिसाइड, डिसाइड किया है कि एक वीक के लिए अभी मैं क्या है, जो हमारा ईडियम और हमारा ओ डब्ल्यू एस वाला सेशन है उसे मैं क्या है उसे डिले करते हैं, क्योंकि ये लगभग ईडियम और ओ डब्ल्यू एस लगभग कंप्लीट हो चुके हैं आपके, और एंटोनियम सिनोनियम का सिलेबस थोड़ा सा ब्रॉड होता है, थोड़ा वाइड होता है ना, तो इसलिए एंटोनियम सिनोनियम को क्या है अभी क्या है आज एंटोनियम मतलब एंटोनियम सिनोनियम डिस्कस करेंगे कम से कम एक हफ्ता, वन वीक। आज क्या है, आज का दिन है आपका, आज है आपका ट्यूसडे, तो अगले मंडे तक हम क्या है सिनोनियम एंटोनियम सिनोनियम डिस्कस करेंगे। फिर क्या मेनली कवर अप हो जाएंगे, और कवर अप हो जाएंगे फिर इन्हीं के साथ आ जाएंगे, फिर मुश्किल से इनके टोटल ही वोकेबलरी हम हवाले हमारे दो तीन सेशन बच जाएंगे, फिर हम प्रैक्टिस करेंगे दबा के। चलो स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा पहला वर्ड है, पहला वर्ड है इनकॉन्स्पिक्यूअस। इनकॉन्स्पिक्यूअस क्या होता है? इनकॉन्स्पिक्यूअस अगर मैं हिंदी मीनिंग इसका बात करूं तो इसका मतलब होता है, मैं कह सकता हूं अगोचर। अगोचर, अब अगोचर तो समझ नहीं आया, तो होता है इस तरीके से मैं कह सकता हूं अप्रत्यक्ष। अप्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष हो सकता है, या फिर मैं कह सकता हूं तुच्छ की सेंस में भी यूज करते हैं, तुच्छ, ठीक है, तुच्छ की सेंस में भी यूज करते हैं। तो इसका हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा प्रोमिनेंट। एक ऐसा व्यक्ति जो कि क्या है बहुत ज्यादा क्या हो, फेमस हो, फेमस हो, वो होता है आपका प्रोमिनेंट। अगोचर, अप्रत्यक्ष, तुच्छ, यानी कि बेसिकली एक ऐसा व्यक्ति जो बिल्कुल नीच टाइप व्यक्ति हो, वो होता है आपका इनकॉन्स्पिकुअस, ठीक है। इसके क्या क्या सिनोनिम हो सकते हैं देख लेते हैं। एक तो हो सकता है इसका अगोचर से रिलेटेड अगर हम बताऊं तो अनऑब्जर्व्ड हो सकता है, अनऑब्जर्व्ड, ठीक है, अनऑब्जर्व्ड कह सकते हैं। और क्या क्या कह सकते हैं, इसके ऐसे इतने सिनोनिम होते नहीं है। देखो क्योंकि ये अप्रत्यक्ष भी होता है तो इसलिए हम इसके साथ क्या है कंसील भी यूज कर लेते हैं। कंसील में लेकिन आपको लिखवा चुका हूं तो यहाँ पर नहीं लिखवा रहा हूँ, ठीक है। तो यही आप इसके साथ एक सिनोनिम ऐड कर लें, अनऑब्जर्व्ड, ठीक है, या फिर आप ऑर्डिनरी कह सकते हैं, ऑर्डिनरी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है हमारा। नेक्स्ट है हमारा फैक्चुअल। फैक्चुअल मतलब क्या होता है? देखो फैक्चुअल मतलब होता है जब कोई चीज रियलिस्टिक हो, कोई चीज क्या हो, वास्तविक हो, क्या हो, वास्तविक हो कोई चीज, That means factual, यानी कि मैं कह सकता हूँ एक्चुअल हो, लेकिन हमसे एंटोनियम पूछा है तो एक्चुअल तो नहीं होगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन अनरियलिस्टिक हमारा क्या है, करेक्ट हो जाएगा। आइडियलिस्टिक भी नहीं होगा और वर्बल भी नहीं होगा। अगर सिनोनिम पूछा होता तो एक्चुअल हो जाता, ठीक है। अब हम इसके क्या है सिनोनिम देख लेते हैं क्या क्या हो सकते हैं। एक तो हो सकता है आपका इसका accurate, A double C U R A T E, accurate. दूसरा क्या हो सकता है आपका ऑथेंटिक, ऑथेंटिक, ठीक है, ऑथेंटिक हो सकता है। जेन्युइन हो सकता है, जेन्युइन की स्पेलिंग आ चुकी है आपके एग्जाम में, G E N U I N E, genuine, ठीक है, जेन्युइन हो सकता है। रियलिस्टिक हो सकता है, रियलिस्टिक तो आपको इससे समझ में आ गया होगा। और क्या हो सकता है आपका, आ, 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 हाँ इतने ही, इतने ही लिख लो, हाँ ये तीन चार वर्ड लिख लो, एक्यूरेट, ऑथेंटिक और जेन्युइन, ठीक है, एक्चुअल भी लिख लेना इसके साथ। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है आपका एबंडन। एबंडन मतलब क्या होता है, देखो एबंडन मतलब होता है जब आप किसी चीज को क्या कर देते हैं, त्याग देते हैं या फिर आप छोड़ देते हैं, छोड़ देना, that means abandon. अब क्या होगा यहाँ पर एबंडन, अब इसका मैं अगर उल्टा कहूँ तो रिटेन हो जाएगा। जब हम किसी चीज को बनाए रखते हैं, बनाए रखते हैं। जब अग्निवीर, अ, की जो है, अ, घोषणा की गई थी, अग्निवीर घोषणा, अ, अग्निवीर योजना की, तो उस टाइम पर क्या कहा था उन्होंने जब प-, प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि हम क्या है 25% एयरमैन्स को क्या करेंगे, रिटेन करेंगे। क्या करेंगे, रिटेन करेंगे। तो that means retain मतलब होता है बनाए रखना, किसी चीज़ को कंटिन्यू रखना। अब इसके सिनोनियम बहुत सारे होते हैं और जो बहुत सारे इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आप पेन और कॉपी उठाओ और लिखना स्टार्ट करो। क्या क्या हो सकता है, पहला सिनोनियम हो सकता है आपका waive, W A I V E, waive, इसका मतलब भी होता है त्याग देना, ठीक है, अबेंडन तो है ही है इसमें। दूसरा क्या होता है, desert, D E S E R T, desert, ठीक है, डेजर्ट भी त्यागना होता है। Renounce, R E N O U N C E, renounce, ठीक है। एबनिगेट, एबनिगेट, ये सारे लिखने हैं आपको, एबनिगेट। और क्या होता है, relinquish, R E R E L I आता है, L I N Q U I S H, relinquish होता है। और क्या होता है आपका, डेजर्ट हो गया, रेलिंक्विश हो गया, एबंडन, और क्या होगा, फोरसेक, फोरसेक, ठीक है। और क्या हो जाएगा इसके यार काफ़ी सारे, क्योंकि जो है सिनोनियम आप क्वेश्चन आपसे पूछ जाते हैं। एब्जूर होगा, एब्जूर, एब्जूर, मतलब भी त्याग त्यागना होता है। और क्या हो सकता है आपका? बस इतने ही वर्ड आप लिखो। कौन कौन से? क्या होगा? Waive, desert, renounce, abnegate, relinquish, forsake और एब्ज्योर। इन्हें आप एक साथ ऐड कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका एसेंट। एसेंट क्या होता है? इसका मतलब होता है जब आप किसी चीज पर क्या करते हैं, अनुमति देते हैं। यार सुबह सुबह फोन आते हैं बच्चों के। जब आप किसी चीज पर क्या है अनुमति दे देते हैं तो that means क्या होता है आपका एसेंट, स्वीकार कर लेना किसी चीज को, स्वीकार, स्वीकार कर लेना। अब देखो यार, मतलब इसी वजह से, इसी वजह से हम लोग अपना नंबर नहीं देते हैं। अब मैं भी पढ़ा रहा हूँ और हो सकता है कि मैं सो के भी ना उठाऊंगा, साढ़े सात बजे लोग लेट भी उठते हैं, हालांकि मैं जल्दी उठता हूँ, पर व्यक्ति सामने से ये चीज़ सोच सकता है ना कि अब उसने अभी साढ़े सात हो रहे हैं, ठीक है, सात बाईस हो रही हैं, और उसने अभी फ़ोन मिला दिया सुबह सुबह। अब ये नहीं सोचा कि व्यक्ति सामने से क्या कर रहा हो, इसीलिए नंबर मैं कभी भी शेयर नहीं करता हूँ अपना। स्वीकार कर लेना किसी चीज़ को, एक्सेप्ट कर लेना होता है आपका क्या, एसेंट, ठीक है। तो इसके सिनोनिम देख लेते हैं। अब पहली बात तो इसका पहला आंसर देख लेते हैं, किसी चीज़ को स्वीकार कर लेंगे, किसी चीज़ से, किसी चीज़ पर एग्री हो जाएंगे, वो हो जाएगा आपका एसेंट। लेकिन क्या है, अगर मैं कहूँ उल्टा तो डिसएग्रीमेंट हो जाएगा। जब आप किसी चीज़ पर नकार जाएंगे, किसी चीज़ पर मना कर देंगे, वो होता है आपका डिसएग्रीमेंट, ठीक है। अब इसके सिनोनिम देख लेते हैं क्या क्या हो सकते हैं। एक तो हो सकता है आपका क्या, concede, C O N C E D E, concede. और क्या हो सकता है, एक्नॉलेज भी होता है, acknowledge, A C K, A C K N O N, ये मैं दोबारा लिख देता हूँ, A C K N O W L E W L E D G E, acknowledge, ठीक है, ये हो सकता है आपका। और क्या हो सकता है, एसेंट है, और क्या होगा, कंसेंट हो सकता है, कंसेंट, कंसेंट, एग्री हो सकता है, एग्री, ठीक है, एग्री हो सकता है। और क्या हो सकता है, कंकर होता है एक word, C O N C U R, ratify, ratify, ये लास्ट टाइम आया था रेटिफाई आपके एग्जाम में, रेटिफाई, ठीक है, रेटिफाई हो सकता है। बाकी सपोर्ट, कंफर्म, ये तो बहुत आसान से वर्ड है, तो इन्हें तो लिखवाने की कोई ज़रूरत है नहीं यहाँ पर, ठीक है। तो ये वर्ड हो जाएंगे यहाँ पर। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है। नेक्स्ट है आपका फिकल। फिकल मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि एक ऐसा व्यक्ति जो क्या है बड़ा, मतलब बिल्कुल भी कांस्टेंट ना हो, उसका दिमाग इधर उधर ही घूमता रहे, मतलब एक तरीके से कहते हैं कि फिकल होता है, कैप्री, चंचल की सेंस में यूज करते हैं। क्या कह सकते हैं, चंचल, हमारी भाषा में क्या कह सकते हैं, चंचल कह सकते हैं। मतलब जो कि जिसका माइंड एक जगह रुकता ही नहीं है, इधर से उधर इधर से उधर भागता रहता है, वो होता है आपका फिकल, अस्थिर कह सकते हैं, अस्थिर। अब इसके सिनोनिम क्या क्या हो सकते हैं, पहले तो इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर हो जाएगा आपका कांस्टेंट, क्योंकि इसका मतलब होता है अस्थिर और कांस्टेंट मतलब होता है स्थिर, तो हमारा ए ऑप्शन क्या है करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि हमसे क्या पूछा है, एंटोनियम। अब इसके सिनोनिम देख लेते हैं हम क्या हो जाएगा। इसके सिनोनिम हो सकते हैं इम्पेशेंट, इम्पेशेंट, जिसके अंदर सब्र ही ना हो बिल्कुल भी, वो होता है आपका इम्पेशेंट, ठीक है। ईगर होता है, ईगर ये भी वही होता है, मतलब जिसके अंदर बहुत ज़्यादा क्या हो, बहुत ज़्यादा जोश हो, ठीक है। ईगर वो होता है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा क्या हो, जोश हो, दैट्स कॉल्ड ईगर। और क्या होता है, और क्या हो सकता है आपका, आ, आ, बस ये दो सिनोनिम इसके साथ लिख लो। एक वर्ड और आता है capricious, C A P R I C I O U S, और ओ यू एस एंडेड है तो क्या होगा इसका पार्ट ऑफ स्पीच, एडजेक्टिव होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है हमारा। नेक्स्ट है हमारा डिस्क्रीट। डिस्क्रीट मतलब क्या होता है, देखो डिस्क्रीट बेसिकली अगर मैं इसका एक आधारभूत मीनिंग देखूं तो डिस्क्रीट होता है एक तरीके से चौकन्नी की सेंस में। बेसिकली जब व्यक्ति अपनी स्पीच वगैरह देता है और वो तब केयरफुल रहे तो दैट्स कॉल्ड डिस्क्रीट, ठीक है। तो डिस्क्रीट मैं कह सकता हूँ चौकन्ना या फिर समझदार की सेंस में भी इसे यूज करते हैं, ठीक है। मैं लिख देता हूँ इसमें विचारशील कह सकते हैं, क्या, विचारशील, और समझदार भी कहते हैं इसे। मतलब जो अपनी स्पीच बेसिकली अगर मैं इसका मतलब का मतलब देखूं इस वर्ड का मतलब, तो क्या होगा कि जो अपनी स्पीच देने में बहुत ज़्यादा चौकन्ना रहे, that's, that's called discreet. ये विचारशील होता है, समझदार भी होता है, विवेकशील भी कह सकते हैं इसे, विवेकशील, ठीक है। अब तो मैं तीन तीन मतलब लिख देता हूँ हिंदी में, तो अब तो बच्चों को दिक्कत नहीं होती होगी। देखते हैं क्या क्या सिनोनिम हो सकते हैं इसके। एक तो हो जाएगा आपका cautious, C A U T I O U S, cautious यानी कि सावधान होता है, कॉशियस सावधानी। वरी हो सकता है डब्ल्यू ए आर वाई, इसके साथ ओ फिर पोजीशन यूज होता है, ठीक है। और क्या हो सकता है आपका, <clears throat> अगर मैं समझदार, समझदार की साइंस में बात करूँ तो प्रूडेंट हो सकता है, प्रूडेंट, जुडिशियस, ठीक है, जुडिशियस मैं लिखवा भी चुका हूँ पहले आपको। और क्या हो सकता है, सेंसिबल हो सकता है, ठीक है, ये वर्ड आप नोट कर लेंगे एक साथ। बाकी इसका आंसर क्या हो जाएगा, डिस्क्रीट यानी कि केयरलेस इन बिहेवियर, एक ऐसा व्यक्ति जिसके बिहेवियर में क्या है, केयरलेसनेस हो, मतलब कि डिस्क्रीट मतलब तो चौकन्ना, इसका मतलब हो जाएगा के, उल्टा हो जाएगा केयरलेस इन बिहेवियर। अगला आपका <clears throat> आर्टिकुलेट। आर्टिकुलेट मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है किसी चीज को स्पष्ट करना, किसी चीज को स्पष्ट करना होता है आपका आर्टिकुलेट, या फिर व्यक्त करने की सेंस में यूज करते हैं। तो एक व्यक्ति अपने आप को जो स्पष्ट ना कर पाए, व्यक्त ना कर पाए, तो उसका, उसका, उस, ये क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उसका एंटोनियम हो जाएगा किसका, आर्टिकुलेट का, unable to express one self. अब इसके सिनो-, आपके सिनोनिम क्या क्या हो सकते हैं, हालांकि पहले इससे रिलेटेड काफ़ी सारे सिनोनिम मैं लिखवा चुका हूँ, लेकिन मैं फिर से एक दो सिनोनिम लिखवा देता हूँ। लिखो, apparent, A double P A R A N T, R E N T, sorry R E N T, apparent, apparent हो सकता है, ठीक है। जो मतलब जो लूसिड तो मैं लिखवा ही चुका हूँ आपको, लूसिड लिखवाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। लूसिड हो सकता है, फ्लुएंट हो सकता है, कोहेरेंट भी लिखवा चुका हूँ, विविड भी लिखवा चुका हूँ, ठीक है, कोजेंट भी लिखवा चुका हूँ मैं, और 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 क्या हो सकता है, बस यही सिनोनिम होते हैं इसके। लूसिड लिखना चाहो मैं दोबारा लिख देता हूँ, दोबारा लिखने की क्या ही जरूरत है, कोहेरेंट लिख देता हूँ, चलो सी ओ कोहेरेंट, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है आपका अनजस्ट। अनजस्ट मतलब क्या होता है, अनजस्टिस सुना है, उसी से बना है अनजस्ट, ठीक है। अनजस्ट मतलब होता है बायस्ड, जिसमें क्या है, क्या हो, जिसमें एक तरफा बात की गई हो, that's called बायस, या अन्यायपूर्ण कह सकते हैं हम, अन्यायपूर्ण, अन्यायपूर्ण, ठीक है, मुझसे लिखा नहीं गया अन्यायपूर्ण हिंदी में। अब क्या क्या हो सकते हैं इसके सिनोनिम, अनफेयर कह सकते हैं, लिखो अनफेयर। और क्या हो सकता है आपका, अनफेयर हो सकता है, इरेशनल हो सकता है, इरेशनल क्योंकि जो चीज़ इरेशनल नहीं होगी, लेकिन इरेशनल आपके एग्जाम में आएगा नहीं इससे रिलेटेड। अनफेयर हो सकता है, अनजस्ट तो है ही है। और क्या हो सकता है आपका, इलीगल भी हो सकता है, इलीगल मतलब जो चीज़ क्या है अन्यायपूर्ण हो, that that's वो क्या है आपकी इलीगल ही होगी। क्या हो सकता है, बायस्ड हो सकता है, B A I S E D biased. और क्या हो सकता है आपका, बायस्ड हो सकता है, पार्शियल हो सकता है, partial, P A R T I A L, partial, partial हो सकता है। बस यही वर्ड आप नोट कर लेंगे। और इसका आंसर क्या हो जाएगा, अनजस्ट का हो जाएगा आपका C option, fair minded. Next देखते हैं, नेक्स्ट है आपका हम्बल। हम्बल मतलब कौन होता है, ये व्यक्ति होता है उदार, जिसके अंदर दया हो, वो होता है आपका हम्बल। इसका एंटोनियम क्या हो जाएगा, सबसे पहले तो इसका एंटोनियम हो जाएगा हॉटी। हॉटी मैं बता चुका हूं इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है घमंडी, ठीक है, घमंडी होता है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन क्या है इसका करेक्ट हो जाएगा। अब देख लेते हैं इसके सिनोनिम क्या क्या हो सकते हैं। इसके सिनोनिम मैं पहले भी लिखवाया है आपको, मीक, मीक, ये मीक का मतलब बेसिकली होता है दब्बू टाइप, और हम्बल मतलब जो उदार हो उसी सेंस में उसे यूज कर लेते हैं। मीक हो सकता है, सर्वाइल भी हो सकता है, सर्वाइल, ठीक है, सर्वाइल हो सकता है। और क्या हो सकता है आपका, अ, अ, और हो सकता है, बस ये दो ही वर्ड नोट कर लो क्योंकि इससे रिलेटेड काफ़ी सारे वर्ड तो मैं ऑलरेडी आपको लिखवा ही चुका हूँ, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आपका एग्जेम्पशंस। एग्जेम्पशंस क्या होता है, देखो मैं पहले पढ़ाया था, एग्जेम्प्ट वर्ड आया था। एग्जेम्पशन क्या होता है, इसका मतलब होता है कि चीज़ में छूट दे देना, छूट दे देना, डिस्काउंट दे देना, है ना, होता है आपका एग्जेम्पशन, एग्जेम्पशन होता है। अब इसका क्या है, इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। जब आप किसी चीज़ में छूट देते हैं लेकिन आप किसी चीज़ को इंक्लूड कर लें, ठीक है, तो वो हो जाएगा आपका इसका एग्जेम्पशन का एंटोनियम। तो हमारा डी ऑप्शन क्या है, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब इसके देख लेते हैं हम क्या सिनोनिम देख लेते हैं क्या क्या हो सकते हैं। एक तो हो सकता है आपका इम्यूनिटी, इम्यूनिटी, इम्यूनिटी हो सकता है। और क्या हो सकता है आपका, रिलीफ हो सकता है, relief, R E L I E F, relief, ठीक है, रिलीफ हो सकता है। और क्या हो सकता है, प्रिविलेज भी हो सकता है, P R I V I L E G E, privilege. ये तीनों वर्ड नोट कर लेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है आपका प्रोमिनेंट। प्रोमिनेंट मतलब क्या होता है, पहले भी आ चुका है वर्ड प्रोमिनेंट, अभी आया था थोड़ी देर पहले। इसका मतलब होता है फेमस, फेमस होता है प्रोमिनेंट, ठीक है। तो हम अब इसका फेमस होता है तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, जो व्यक्ति क्या हो अननोन हो, तो हमारा यहाँ पर क्या है ए ऑप्शन क्या है करेक्ट हो जाएगा। इसका एंटोनियम पूछ रहे हैं क्योंकि अननोन। टीरिजन मैं आपको बता चुका हूँ राजद्रोह होता है। अब इसका सिनोनिम देख लेते हैं प्रोमिनेंट के क्या क्या हो सकते हैं। प्रोमिनेंट के सिनोनिम हो सकता है आपका एक तो इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट हो सकता है, और क्या हो सकता है इमिनेंट, इमिनेंट, इमिनेंट और इमिनेंट इसमें अंतर बताओ मुझे, कहाँ कमेंट बॉक्स में बताना इसमें और इसमें क्या अंतर है, इमिनेंट और एमिनेंट में, ठीक है। और क्या हो सकता है आपका नोटेबल हो सकता है, नोटेबल, नोटेबल हो सकता है, फेमस तो मैंने बता ही दिया है आपको, रेस्पेक्टफुल, प्रेस्टीजियस हो सकता है, prestigious, P P R E S T I G I O U S, prestigious हो सकता है। और क्या हो सकता है आपका, बस इतने ही वर्ड है। कॉन्स्पिक्यूअस जो आया था वो भी हो सकता है ना, देखो वो था इनकॉन्स्पिक्यूअस, लेकिन इसका सिनोनिम होगा क्या, इन, आ, वो कॉन्स्पिक्यूअस, क्योंकि इनकॉन्स्पिक्यूअस का उल्टा होगा कॉन्स्पिक्यूअस, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, तो इसका आंसर बता देना मैंने, हाँ इसका आंसर बता दिया अननोन। नेक्स्ट आपका एलिवेट, एलिवेट मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है किसी चीज को कम कर देना, कम करना, ठीक है, या फिर नीचे लाना, आपका होता है क्या एलिवेट। अब इसके सिनोनिम क्या क्या हो सकते हैं, सबसे पहले तो इसका आंसर देखते हैं क्या होगा। जब किसी को कम करते हैं तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन एग्रावेट। एग्रावेट मतलब होता है किसी चीज को बढ़ा देना, बढ़ा देना, या फिर इसे किसी चीज को वर्स करने की सेंस में भी यूज करते हैं, जब आप वर्स कर देते हैं, ठीक है, तो बढ़ाना होता है एग्रावेट, तो हमारा डी ऑप्शन क्या है करेक्ट हो जाएगा। अब इसके सिनोनिम देख लेते हैं क्या क्या हो सकते हैं। सिनोनिम होगा इसका रिड्यूस, ईज, रिलीव, रिलीव तो आप सभी को पता होगा, लेसन भी लिखवा चुका हूं मैं, लेसन, लेसन भी लिखवा चुका हूं, एस एच। अब देखो बहुत सारे तो यार लिखवा ही चुका हूं मैं, है ना, अब तो बहुत सारे हमारे सिनोनिम रिपीट होने लगे। एल ए, एल ए नहीं लिखवाया मैंने शायद, एल ए हो जाएगा। मिटिगेट तो यहीं पे दिया है, मिटिगेट मतलब भी होता है किसी चीज़ को कम करना, ठीक है, हाँ बिल्कुल। पैसिफाई भी हो सकता है, P A C I F Y, pacify, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आपका डिस्पर्स। डिस्पर्स मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है जब आप किसी चीज को तितर बितर सुना है, तितर बितर कर देना, जब लोग क्या है वो करते रहते हैं, प्रदर्शन करते रहते हैं, पुलिस, पुलिस भीड़ को क्या कर देती है, तितर बितर कर देती है, बिखेर देती है, है ना, फैला देती है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, इसका आंसर हो जाएगा आपका कन्वर्ज। कन्वर्ज मतलब होता है इकट्ठा करना, इसका मतलब होता है कि जब आप किसी चीज को एक जगह इकट्ठा करते हैं तो that's called converge. तो यहाँ पर क्या है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। अब इसके सिनोनिम देख लेते हैं क्या क्या हो सकते हैं। स्कैटर हो सकता है, स्कैटर, स्कैटर हो सकता है, स्प्रेड हो सकता है, S P R E A D. अच्छा, स्प्रेड की ये क्या है आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, लेकिन वर्ब की सेकंड फॉर्म और वर्ब की थर्ड फॉर्म क्या होगी इसकी? आपके दिमाग में क्या है आया हुआ स्प्रेडेड, स्प्रेडेड, लेकिन नहीं, इसकी क्या है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम ही चलती है स्प्रेड की। एग्जामिनर ने पिछली बार, पिछली से पिछली बार में क्वेश्चन आया था Airforce में, आपसे पूछा कि स्प्रेड का पास्ट पार्टिसिपल बताएं। क्या? पास्ट पार्टिसिपल। और पास्ट पार्टिसिपल का मतलब होता है वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो बहुत सारे बच्चों ने क्या स्प्रेडेड लगा दिया आंसर, जो कि गलत था, क्योंकि स्प्रेड का थर्ड फॉर्म स्प्रेड ही होता है। ठीक है, स्प्रेड हो जाएगा और क्या हो जाएगा, बस ये आप वर्ड नोट कर लेंगे। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपका एम्बिगुअस तो हो ही चुका है पहले। एम्बिगुअस मतलब क्या होता है, देखो ओ यू एस एंडेड है तो क्या होगा, एडजेक्टिव होगा। ठीक है, एम्बिगुअस क्या है, इसका मतलब क्या होता है, जब कोई चीज इन अ डाउटफुल मीनिंग होती है, इन अ डाउटफुल मीनिंग या फिर अस्पष्ट होती है, तो वो होता है आपका क्या, एम्बिगुअस। तो क्या हो जाएगा, लूसिड हो जाएगा। लूसिड मतलब क्या होता है, स्पष्ट होता है, स्पष्ट होता है। ठीक है, इसके सिनोनिम बताने की तो शायद जरूरत नहीं पड़ेगी ना, इसके सिनोनिम बताने की जरूरत नहीं, पहले मैं शायद इसके सिनोनिम आपको करा चुका हूँ, फिर भी चलो एक दो लिख लो। वेग मतलब होता है धुंधला, ऑब्स्क्यूर। अगर जिसने, मैं, अगर जिसने लिख रखे हैं तो कोई नहीं, लिखने की जरूरत नहीं है। आप क्या है रिवाइज के लिए, रिविज, रिविजन के लिए ऐसा मतलब कर सकते हैं, इनडिस्टिंक्ट। ठीक है, ये लिख सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका हिलेरियस। हिलेरियस मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है जब कोई चीज बहुत ज्यादा खुशी देती है, खुशी देने वाली चीजें, चीज होती है आपकी हिलेरियस या फिर हंसाने वाली। तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, इसका उल्टा हो जाएगा आपका सीरियस, सीरियस हो जाएगा। तो डी ऑप्शन क्या है आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। सिनोनिम देख लेते हैं क्या क्या हो सकते हैं इसके। सिनोनिम हो सकता है आपका एक तो ह्यूमरस हो सकता है, H U M U, H U M O M O R O U S, humorous है ना, ह्यूमरस हो सकता है। और क्या हो सकता है आपका, <clears throat> एलेटेड हो सकता है, एलेटेड, एलेटेड हो सकता है। बाकी बस ये दो ही वर्ड नोट कर लो, ह्यूमरस और एलेटेड। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपका टॉलरेंस। टॉलरेंस क्या होता है, टॉलरेंस मतलब होता है जब आपका, जब आप किसी चीज़ को, आपकी सहनशीलता होती है क्या, टॉलरेंस। तो जब आप किसी चीज़ को ट्रॉल का, मतलब टॉलरेंस कर रहे हैं, किसी चीज़ को सहन कर रहे हैं, तो इसका उल्टा क्या होगा, टॉलरेंस है होती है सहनशीलता। ब्रॉल, ब्रॉल मतलब होता है दंगा हो जाना, दंगा फसाद हो जाना। तो लोगों की भावनाएं क्या भड़क जाती है जब एक टाइम पे सहनशीलता की जो पावर खत्म हो जाती है ना, फिर क्या है ब्रॉल हो जाता है। तो इसका उल्टा हो जाएगा ब्रॉल। ठीक है, टॉलरेंस का। अब इसके सिनोनिम क्या क्या हो सकते हैं आपके, <clears throat> synonym हो सकता है आपका क्या, इसके क्या ही सिनोनिम हो सकते हैं, पेशेंस कह सकते हैं, ठीक है, पेशेंस हो सकता है। और क्या हो सकता है, अ, अ, बस ये पेशेंस ही मेरे हिसाब से तो पेशेंस ही आना चाहिए यहाँ पे। एंड्योरेंस एक वर्ड आता है बिल्कुल, endurance, E N D U R A, एक second, E N D U R A N C E, endurance, ठीक है, एंड्योरेंस हो सकता है, बस ये दोनों वर्ड नोट कर लो आप। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है आपका। नेक्स्ट है स्टीड फास्ट। स्टेड फास्ट क्या होता है? इसका मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो कि अपनी बात पर अडिग हो, यानी कि क्या होता है, अडिग हो, वो, वो मतलब ये कहे कि हाँ मैं तो दृढ़ हूं और अपनी बात से बिल्कुल नहीं हटूंगा, दैट्स कॉल्ड स्टीड फास्ट। तो क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा डी ऑप्शन, वेवरिंग, मतलब होता है कांपना। मतलब ये व्यक्ति, एक व्यक्ति दृढ़ होता है और उसका उल्टा में पूछो तो क्या हो जाएगा, वेवरिंग हो जाएगा, कांपना हो जाएगा। फीबल मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कमजोर। फेंट मतलब होता है नकली, ठीक है, स्टीड फास्ट। अब इसके सिनोनिम देख लेते हैं क्या क्या हो सकते हैं। एक तो हो सकता है आपका फर्म, फर्म हो सकता है। दूसरा डिटरमाइंड हो सकता है, डिटरमाइंड। रिसोल्यूट तो करा ही चुका हूं आपको, दोबारा लिख लो, रिसोल्यूट, ठीक है। और क्या हो जाएगा आपका इसका सिनोनिम, रिसोल्यूट। स्टेशनरी आपको बताया था, बताया था ना अंतर स्टेशनरी और ई वाली में और ए वाली में। ए वाली और ए वाला स्टेशनरी जो होता है उसमें क्या होता है, <clears throat> वो होता है स्टेगनेंट, और ई वाली जो स्टेशनरी होती है उसमें जो हमारी पेन पेंसिल मिलती है वो होता है स्टेगनेंट, कह सकते हैं स्टेगनेंट। ये सब वर्ड हो चुके हैं आपके, पहले लिखवा चुका हूँ, नोट रिवीजन कर रहे होंगे तो बड़ा मजा आ रहा होगा आपको पढ़ने में। स्टीड फास्ट, ठीक है, यही वर्ड इसके यहाँ पर हो सकते हैं। और क्या कह सकते हैं आप, बस बस यही होंगे। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट आपका कंसीटेड। कंसीटेड क्या होता है, ये होता है आपका घमंडी टाइप व्यक्ति। कंसीटेड होता है जिसके अंदर घमंड भरा हुआ हो, वो होता है आपका कंसीटेड। मैं कह सकता हूँ एरोगेंट, एरोगेंट, ठीक है। तो क्या हो जाएगा जब व्यक्ति किसी के अंदर घमंड हो और उसका उल्टा मैं कहूँ तो मोडेस्ट। मोडेस्ट मतलब जो मोडेस्ट चीज होती है कैसी होती है, मतलब इसमें क्या है, ये न्यूट्रल होता है व्यक्ति, ना तो इसके अंदर घमंड है ना इसके अंदर एक तरीके से बिल्कुल ही वो है। तो मोडेस्ट मतलब होता है एक तरीके उदार की सेंस में यूज कर लेते, कर, कर सकते हैं इसे उदार की सेंस में, ठीक है। कंसीटेड के सिनोनिम क्या क्या हो सकते हैं आपके, हॉटी पीछे आया था, इसे दोबारा लिखवाने की जरूरत नहीं है। और क्या क्या हो सकता है आपका, हम्म, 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 बाकी तो एरोगेंट भी लिखा ही हुआ है, इसका कोई सिनोनिम नहीं, पहले भी काफ़ी सिनोनिम में लिखवा चुका हूँ इसके, आपको कोई बचा नहीं है। डेटरेंट क्या होता है, डेटरेंट, डेटरेंट मतलब होता है जब आप किसी को हतोत्साहित कर देते हैं, किसी का मोरल क्या है, मैं मोरल क्या है डाउन कर देते हैं आप, मोरल डाउन करना तो होता है आपका डेटरेंट। और अब इसका उल्टा, उल्टा क्या हो जाएगा, एनकरेजमेंट, जब आप किसका प्रोत्साहन करेंगे, प्रोत्साहन करना मतलब किसी को मोरल को अप करना होता है आपका एनकरेजमेंट। तो सी ऑप्शन क्या है आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखते हैं डेट्रीमेंट क्या होता है, इसका मतलब होता है, मैंने बताया ना डेट्रीमेंटल आपको वर्ड कराया था, इसका मतलब होता है हानिकारक, हानिकारक, जो हानि आपको करे वो होता है डेटरेंट, वो डेट्रीमेंट। अब इसके सिनोनिम क्या हो सकते हैं डेटरेंट के, डेटरेंट के सिनोनिम हो सकते हैं डैम्पर हो सकता है, डैम्पर, क्या हो सकता है? डैम्पर हो सकता है, कर्ब हो सकता है, कर्ब भी होता है। जब आप किसी चीज़ पर क्या है रोक लगा देते हैं, वो होता है आपका कर्ब। ऑब्स्टेकल हो सकता है, कल भी कराया था obstacle, O B S T A C L E, obstacle, ठीक है, यही हो सकते हैं आपके, किसी पर बैरियर लगा देना। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है आपका। नेक्स्ट है आपका स्पुरियस। स्पुरियस क्या होता है? इसका मतलब होता है नकली। क्या होता है इसका मतलब? इसका मतलब होता है नकली, या मैं कह सकता हूँ जाली, जाली या फिर नकली, ठीक है, ये होता है आपका स्पुरियस। तो क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन ऑथेंटिक क्या है यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अब इसके सिनोनिम देखो स्पुरियस के क्या क्या हो सकते हैं। सबसे पहला चीज क्या हो सकता है? फेक हो सकता है, फेक, फॉल्स। ये वर्ड इसलिए लिखवाता हूँ, छोटे छोटे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। फेक होता है, फॉल्स होता है, और क्या हो सकता है आपका आर्टिफिशियल हो सकता है, आर्टिफिशियल, और क्या हो सकता है, इनवैलिड हो सकता है, इनवैलिड हो सकता है, और बाकी यही है, हाँ यही वर्ड हो सकते हैं, ये लिख लो। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है आपका स्लेंडर। स्लेंडर मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है जब आप किसी की बदनामी कर देते हैं ना, बदनामी करना, कलंक लगाना, वो होता है आपका सिलेंडर, ठीक है। सिलेंडर होता है बदनामी करना, या फिर किसी को एक तरीके से क्या होता है, बदनामी के सेंस में भी यूज करते हैं और झूठी बदनामी के लिए भी यूज किया जाता है। जब आप, जब किसी की झूठी बदनामी हो जाती है वो भी सिलेंडर ही होता है। तो क्या क्या हो जाएंगे इसके सिनोनियम? इसके सिनोनियम हो जाएंगे आपके डिफेम करना किसी को, डिफेमेशन, डिफेमेशन, डिफेमेशन हो जाएगा, ठीक है। और क्या हो सकता है, एस्पर्शन हो जाएगा, एस्पर्शन, ठीक है, इसका मतलब होता है कलंक लगाना, एस्पेरेशन, ठीक है। और क्या हो जाएगा, और हो जाएगा आपका, हम्म, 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 और हो जाएगा डेरोगेट हो जाएगा, डेरोगेट। कल से मैं क्या करा, करा करूंगा ना, मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सिनोनिम लिख के लाया करूंगा, ठीक है, लिख के लेके आया करूंगा पहले से, तो उसमें क्या है मुझे टाइम नहीं लगेगा। अभी मुझे सोचने में थोड़ा सा टाइम लगता है। मैलिग्न हो जाएगा, मैलिग्न, मैलिग्न, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, डिक्राई लिख सकते हो, डिक्राई, डिक्राई भी होता है किसी की निंदा करना। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका रिवील। इसमें तो कुछ है ही नहीं, रिवील मतलब होता है किसी चीज को रिवील करना, शो करना, और उल्टा क्या हो जाएगा, कंसील हो जाएगा। इसमें कुछ बताने लायक नहीं है आपको, इस, इसके सिनोनिम पहले बता चुका हूँ। अगला है आपका एडमोनिश। एडमोनिश मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है किसी को, किसी को वार्निंग देना, किसी को डांटना या वार्निंग देना। बेसिकली मैं अगर इसके लिए एक वो यूज, एक फ्रेज टाइप यूज करूं तो क्या हो सकता है, वार्न, वार्न, एक सेकेंड, वार्न और रेप्रीमेंड, रेप्रीमेंड, वार्न और रेप्रीमेंड यानी किसी को वार्निंग देना या फिर किसी को डांटना होता है आपका क्या, एडमोनिश। रेप्रीमेंड भी इंपॉर्टेंट वर्ड है, लिख लेना इसे। अब इसके क्या है, क्या हो सकता है एडमोनिश, तो हमारा सी ऑप्शन क्या करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब होगा प्रेज, मतलब होता है तारीफ करना। कॉन्ग्रेचुलेट होता है किसी को क्या देना, किसी को आ, एक तरीके से विश, विश नहीं होता है कॉन्ग्रेचुलेट। अरे यार हिंदी में बड़े याद नहीं आते। कॉन्ग्रेचुलेट के साथ सबसे पहले याद रखना ऑन प्रीपोजिशन यूज होती है, क्या होती है, ऑन। कंडम होता है किसी की क्या करना, किसी की आलोचना करना, आलोचना होता है आपका कंडम। ब्लेस होता है किसी को ब्लेसिंग देना, ठीक है। इसके सिनोनिम देख लो एडमोनिश के क्या क्या हो सकते हैं। एडमोनिश के सिनोनिम देखो क्या क्या हो सकते हैं। एक तो हो सकता है आपका क्या, रेप्रीमेंड तो मैंने लिखवा ही दिया, रिब्यूक हो सकता है, रिब्यूक मतलब होता है डांटना, स्कॉल्ड, स्कॉल्ड मतलब भी होता है डांटना, ठीक है। और क्या हो सकता है, रिप्रूव भी होता है, रिप्रूव मतलब भी डांटना होता है, रिप्रूव। और कॉशियस हो सकता है, मतलब कॉशियस नहीं, कॉशियस नहीं होगा, ठीक है। कास्टिगेट हो सकता है, कास्टिगेट, कास्टिगेट, सेंस्यूर, सेंस्यूर, इन सब, ये सभी का मतलब ही होता है डांटना। बिरेट, बिरेट, क्रिटिसाइज तो आपको पता ही होगा, ठीक है। तो ये बड़ा आप नोट कर लेंगे, रिब्यूक, स्कोल्ड, रिप्रूव, कास्टिगेट, सेंस्यूर और बिरेट। कंडम को भी नोट करेंगे इसके साथ, ठीक है, एडमोनिश के। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आपका एडुलेशन मतलब होता है चापलूसी करना किसी की, फ्लैटरी हो सकता है आपका, ठीक है। एनकॉमियम क्या होता है, एनकॉमियम मतलब होता है ये भी तारीफ करना, ठीक है। अब हम क्योंकि फ्लैटरी नहीं होगा यहाँ पर आंसर, क्योंकि हमसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, एंटोनियम पूछा गया, तो क्या हो जाएगा, कंडमशन, कंडमशन हो जाएगा आपका। इसका मतलब क्या होता है, पीछे ही तो बताया, किसी की आलोचना करना, किसी की तिरस्कार करना होता है आपका कंडमशन, ठीक है। तो आपका डी ऑप्शन क्या है, करेक्ट हो जाएगा। फ्लैटरी और एनकोमियम आप एक साथ नोट कर लेंगे, किसके साथ, एडुलेशन के साथ, क्योंकि दोनों का मतलब ही होता है तारीफ करना या फिर किसी की चापलूसी करना, ठीक है। तो क्या क्या हो सकते हैं इसके सिनोनियम, फ्लैटरी हो सकता है, लिखवा लिखा ही हुआ है यहाँ पर, एडमायरेशन हो सकता है, एडमायरेशन लिख लिख लेना, एडमायर, एडमायर करना किसी को, एडमायर भी आपका क्या होता है, किसी को एडमायर करना, तारीफ करना किसी की, ठीक है। बाकी यही लिख लेना आप, प्रेज तो पता ही होगा आपको, तो इसमें लिखना लिखवाने की जरूरत ही नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है आपका एफर्मेशन। एफर्मेशन क्या होता है आपका, एफर्मेशन मतलब होता है जब आप क्या है किसी चीज पर समर्थन कर देते हैं, किसी चीज, किस आपका कोई कथन होता है वो क्या दृढ़ होता है, दृढ़, दृढ़ वचन कह सकते हैं हम, तो होता है आपका एफर्मेशन, है ना। किसी चीज पर अपना एक तरीके से समर्थन करना, पुष्टिकरण करना भी होता है आपका एफर्मेशन। तो जब आप किसी पर समर्थन करेंगे तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, रिफ्यूजल हो जाएगा या फिर डिनायल हो जाएगा, दोनों का मतलब एक ही होता है। तो ए और बी यहाँ पर दोनों करेक्ट हो जाएंगे आपके आंसर। ऑब्स्ट्रक्शन क्या होता है, इसका मतलब होता है बाधा डालना, ओहो बाधा डालना, ठीक है, बाधा डालना होता है। अब इसके सिनोनिम देख लेते हैं क्या क्या हो सकते हैं। सिनोनिम हो सकता है आपका एजर्शन, एजर्शन, ठीक है, एजर्शन हो सकता है। और क्या हो सकता है आपका, डिक्लेरेशन भी हो सकता है, डिक्लेरेशन, डिक्लेरेशन, ठीक है, डिक्लेरेशन हो सकता है। नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, पुष्टि करने के लिए भी होता है तो रेटिफिकेशन भी हो सकता है, क्योंकि इसका यूज पुष्टि करने के लिए भी होता है, रेटिफिकेशन। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका एफ्लुएंट। एफ्लुएंट क्या होता है? इसका मतलब होता है क्या, धनी, अमीर, अमीर कह सकते हैं, अमीर या धनी, जिसके पास बहुत पैसा होता है, एफ्लुएंट। तो क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन पुअर क्या है, करेक्ट हो जाएगा। ऑर्डिनरी क्या होता है, सामान्य, इसका मतलब होता है सामान्य, जनरल कह सकते हैं। इनफेमस जो फेमस ना हो, बैकवर्ड पिछड़ा हुआ हो, ठीक है। तो अब इसके सिनोनिम देख लेते हैं क्या क्या हो सकते हैं आपके। वेल्दी हो सकता है, wealthy, W E A L T H Y, wealthy हो सकता है। और क्या हो सकता है आपका, वेल्दी हो सकता है। और ओप्युलेंट, ओप्युलेंट होता है एक word, O P U L E N T, opulent, ठीक है, ओप्युलेंट हो सकता है। और क्या हो सकता है, रिच तो आप सभी को पता ही होगा। प्रोस्परस कह सक-, कह सकते हैं, P R O S P E R O U S, prosperous, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका एगोनी। एगोनी मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है पीड़ा। क्या होता है एगोनी का मतलब? पीड़ा, दर्द, दर्द कह सकते हैं, दर्द, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, जब आपको दर्द हो लेकिन उल्टा मतलब क्या हो, जब आपको परमानंद आ जाए तो वो जाएगा इसका करेक्ट उल्टा एंटोनियम। तो एक्स्टेसी मतलब क्या होता है, परमानंद। यहाँ पर डी बी सही डी बी दिया तो डी बी हो जाएगा। हमड्रम क्या होता है, जब आपकी क्या है, बड़ी पैसिव सिचुएशन होती है, है ना, जब आप थके थके से होते हैं, वो होता है आपका हमड्रम। अब एगोनी के सिनोनिम देख लेते हैं क्या क्या हो सकते हैं। एगोनी के सिनोनिम हो सकता है एक तो आपका पेन, क्या हो सकता है, पेन, पेन हो सकता है, हर्ट हो सकता है, ठीक है। और क्या हो सकता है, ग्रीफ भी हो सकता है, एंग्विश हो सकता है। सबसे पहले तो एंग्विश लिखो, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंग्विश हो सकता है, ठीक है। फिर क्या हो सकता है, ट्रॉमा भी हो सकता है, T R A U M A, trauma, ठीक है। ग्रीफ भी हो सकता है, दुख। और क्या हो सकता है, बस इतने ही वर्ड लिख लो आप इसके साथ। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है हमारा। नेक्स्ट है आपका अपालिंग। अपालिंग क्या होता है, देखो ये होता है जब कोई चीज आपको क्या है बिल्कुल ही स्तब्ध कर दे, भय उत्पन्न कर दे या फिर आपको आश्चर्यचकित कर दे। मतलब होता है ना कभी-कभी बिल्कुल ब-, बंदा खड़े खड़े एकदम से हालत खराब हो जाती है उसकी, तो वो होता है आपका अपालिंग, भय पैदा करने वाला होता है आपका अपालिंग। तो क्या हो जाएगा, शॉकिंग तो नहीं होगा, यहाँ पर हो जाएगा कंसोलिंग। इसका मतलब क्या होता है, आपके अंदर सांत्वना पैदा करना, सांत्वना पैदा करना होता है आपका कंसोलिंग। अब इसके सिनोनिम क्या क्या हो सकते हैं, इसके सिनोनिम हो सकते हैं आपके काफी सारे हो सकते हैं। घास्टली हो सकता है, घास्टली, ठीक, घास्टली हो सकता है। और क्या हो सकता है आपका, हॉरिबल हो सकता है, हॉरिबल, फ्राइटफुल हो सकता है, फ्राइटफुल। और क्या हो सकता है, आ, आ, बस इतने ही सिनोनिम आप इसके साथ ऐड कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है हमारा।
नेक्स्ट है हमारा कैंडिड। कैंडिड मतलब क्या होता है? कैंडिड मतलब होता है स्पष्ट, जो बिल्कुल क्या है बंदा फ्रैंक रहता हो, इसका ये क्या है फ्रैंक, ये करेक्ट हो जाएगा, लेकिन ये सिनोनियम है। हमें हमसे यहाँ पर क्या पूछा है, हमसे यहाँ पर एंटोनियम पूछा है, तो क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पर सी ऑप्शन रिजर्व्ड हो जाएगा। रिजर्व मतलब जो क्या चुप चुप रहता हो, बिल्कुल बिल्कुल अलग अलग रहता हो, वो होता है आपका रिजर्व। तो यहाँ पर करेक्ट एंटोनियम होगा हमारा सी ऑप्शन, ठीक है। तो कैंडिड के क्या क्या सिनोनियम हो सकते हैं आपके, कैंडिड के क्या क्या सिनोनियम हो सकते हैं? ये बेसिकली इसका मतलब होता है स्पष्टवादी, तो इसके सिनोनियम आप पहले तो मैं लिखवा भी चुका हूँ, लेकिन अब भी लिख लो। क्या हो सकता है, फ्रैंक हो सकता है यहाँ पर, आउट स्पोकन तो नहीं हो, हो सकता है, बिल्कुल ऑनेस्ट कह सकते हैं, ऑनेस्ट, ऑनेस्ट, ठीक है, ऑनेस्ट हो सकता है, और क्या हो सकता है, बस यही लिख लो, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, ये यहाँ पर ये क्या होगा, ओ नहीं है यहाँ पर ए है, ये ये कैमरा डेराई, ये कैमरा डेराई क्या होता है, इसका मतलब होता है फ्रेंडशिप। क्या होता है इसका मतलब, फ्रेंडशिप। जब आपका आपकी इससे फ्रेंडशिप हो जाती है, दोस्ती की सेंस में यूज कर, यूज करते हैं कैमरा डेराई, ठीक है। उल्टा क्या हो जाएगा, एनिमोसिटी। तो हमारा यहाँ पर क्या है, अगर मैं करेक्ट एंटोनियम पूछूं तो यहाँ पर हो जाएगा आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब इसके सिनोनिम क्या क्या हो सकते हैं, एक मैंने आपको वर्ड लिखवाया था एमिकेबल, कल एमिकेबल वो हो सकता है, एमिसिएबल भी हो सकता है, फ्रेंडशिप, फ्रेंडशिप आप लिख सकते हैं, एफिनिटी, एफिनिटी, एफिनिटी हो सकता है, ठीक है। बस ये आप दो तीन वर्ड नोट कर लेंगे। तो हमारे यहाँ पर होते तीस वर्ड समाप्त। थोड़ा सा आपको बोरियत होती होगी इन तीस वर्ड को करने में, लेकिन यहीं से ही आपके क्वेश्चन आने वाले हैं, तो नोट जरूर किया करो, रिवीजन किया करो। जो वर्ड पहले हो चुके हैं मैं दोबारा लिखवा रहा हूँ, उन्हें एज अ रिवीजन वहां पर लिख लिया करो, क्योंकि जब दोबारा रिवाइज करोगे, पीछे से करते हुए आओगे तो क्या है आपको उसका फायदा मिलेगा। तो आर्टिकल वाला सेशन मैंने कल डाला था, जिसने नहीं देखा है वो आप देख लेना, बहुत अच्छे से कराया आर्टिकल। अगर आपको कोई डाउट आता है तो मुझसे डाउट पूछ सकते हैं, मेरी Instagram I D Anuj R A eleven eighty five, ठीक है। चलिए इस वीडियो को अब हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए, रिविजन करते रहिए। Bye bye.